हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bihar samachar में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को bihari media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार लोक सेवा आयोग में एलडीसी के पदों पर बम्पर बहाली। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग ने एलडीसी के कई पदों पर भर्ती के लिए योग्य व इच्छुक उम्मीदवारों से आवेदन आमंत्रित किए हैं। बीपीएससी की इस भर्ती में बारहवीं पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। बीपीएससी की इस भर्ती में आवेदन करने के इच्छुक उम्मीदवार 19 मार्च से आयोग की official website online B P S C dot Bihar dot government dot in पर जाकर अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अभ्यर्थी ध्यान रखें कि आवेदन की अंतिम तिथि 16 अप्रैल तक रखी गई है। आपको बता दें कि इसके लिए शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास रखा गया। साथ ही इसके लिए आवेदन शुल्क सौ रुपये और एस सी एस टी के अभ्यर्थियों को मात्र डेढ़ सौ रुपये ही देने होंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार के इस विभाग में होगी 9000 क्लर्क की भर्ती। जी हां, बिहार सरकार का पंचायती राज विभाग 9000 लिपिक की नियुक्ति करेगा। इसके लिए विभाग की ओर से प्रस्ताव बनाया जा रहा है। इन पदों के सृजन की सभी प्रक्रिया पूरी करने के बाद यह प्रस्ताव कैबिनेट में भेजा जाएगा। इसमें इनकी योग्यता अधिक तय की जाएगी। कैबिनेट की स्वीकृति मिलने के बाद नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार लिपिकों की तैनाती पंचायतों में की जाएगी। पंचायतों के कार्यालय में ये बैठेंगे। पंचायतों में हो रहे कार्यों से संबंधित कागजात का पूरा रिकॉर्ड रखेंगे, खर्च का भी हिसाब रखेंगे। पंचायतों में ऐसे कर्मियों की कमी विभाग महसूस कर रहा, जिसके तहत ये रिक्तियां निकाली गई है। अगली बड़ी खबर, बैंक हड़ताल का बिहार में भी दिखा असर, एक लाख करोड़ से अधिक का लेन देन प्रभावित। United front of bank union के आह्वान पर बैंकों की देशव्यापी दो दिवसीय हड़ताल बिहार में भी खासी असरदार रही। निजीकरण के प्रस्ताव को लेकर बैंक कर्मियों ने एकजुटता दिखाई। सभी सार्वजनिक बैंकों की शाखाएं दो दिवसीय हड़ताल के दूसरे दिन भी बंद रही। तमाम निजी क्षेत्र की बैंक शाखाओं के साथ ही कई जगह एटीएम भी बंद करा दिए गए। इस दो दिवसीय हड़ताल से बिहार में करीब एक लाख करोड़ से ज्यादा बैंकिंग कारोबार प्रभावित रहा। राज्य भर में बैंक कर्मचारियों ने हड़ताल पर रहकर शाखाओं के बाहर निजीकरण विरोधी बैनर लगाकर नारेबाजी और धरना प्रदर्शन किया। राजधानी पटना में भी इस हड़ताल का व्यापक असर देखने को मिला। सरकारी बैंक में तो कामकाज पूरी तरह ठप रहा, जबकि हड़ताल और विरोध के चलते निजी बैंकों का भी कारोबार प्रभावित हुआ। आंदोलित कर्मचारियों ने कई जगह विरोध जुलूस भी निकाला। कुछ जगह आंदोलनकारियों द्वारा एटीएम भी बंद करा दिए जाने के चलते लोगों को दिक्कत का सामना करना पड़ा।
उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने कहा, बिहार के सभी प्रमंडलीय मुख्यालय में खुलेगा खादी मॉल। उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने कहा कि पटना की तरह राज्य के सभी प्रमंडलीय मुख्यालय में भी खादी मॉल खुलेगा। मंत्री मंगलवार को विधान परिषद में कांग्रेस के प्रेमचंद्र मिश्रा के तारांकित प्रश्न का जवाब दे रहे थे। प्रश्नकर्ता प्रेमचंद्र मिश्रा ने सरकार से पूछा था कि क्या सरकार राज्य के सभी खादी भंडारों, खादी ग्राम उद्योग केंद्रों का जीर्णोद्धार सह उसके कारागार संचालन के लिए कई योजना बना रही है ताकि ग्रामीण स्तर पर रोजगार उपलब्ध कराया जा सके। जवाब में उद्योग मंत्री ने कहा कि राज्य में 11 जगहों पर खादी ग्राम उद्योग की जमीन है। इसमें भागलपुर, मुंगेर, पूर्णिया, मुजफ्फरपुर, छपरा, गया और दरभंगा भी शामिल है। इसके साथ उन्होंने कहा कि हर प्रमंडलीय मुख्यालय में खादी मॉल बनाने पर विचार किया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, मात्र एक फीसदी सालाना ब्याज पर मिलेगा पांच लाख रुपए तक का लोन। जी हाँ, बिहार की नीतीश सरकार एक नया प्रस्ताव बना रही है जिसमें सामान्य व पिछड़ा वर्ग को उद्यम लगाने के लिए अधिकतम दस लाख रुपए दिए जाएंगे। इसमें एक फीसदी सालाना ब्याज पर पांच लाख रुपए तक का लोन और पांच लाख तक का अनुदान शामिल है। बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने मंगलवार को यह जानकारी विधान परिषद की पहली पाली के दौरान प्रो नवल किशोर यादव के तारांकित प्रश्न का जवाब में दी है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उद्यमी योजना में सामान्य और पिछड़ा वर्ग को भी जोड़ने का निर्देश दिया है। इसके तहत उद्यम लगाने के लिए लोन दिया जाएगा। कोरोना की वापसी से बिहार में अलर्ट, होली मिलन पर रोक, स्कूल फिर से हो सकते हैं बंद। जी हां, देश में कोरोना ने तेजी के साथ वापसी की है। कई राज्यों में लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं। बिहार में कोरोना की आशंका को देखते हुए नीतीश सरकार भी अलर्ट मोड में आ गए हैं। मुख्य सचिव की अध्यक्षता में मैनेजमेंट ग्रुप की महत्वपूर्ण बैठक हुई। इस बैठक में फैसला लिया गया कि सार्वजनिक जगहों पर होली मिलन समारोह आयोजित नहीं किया जाएगा। होली मिलन समारोह के ऊपर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। हालांकि घरों में होली मिलन पर रोक नहीं लगेगी, लेकिन सरकार ने लोगों से एहतियात बरतने को कहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देश में पिछले 24 घंटे के अंदर छब्बीस हजार से ज्यादा कोरोना के नए मरीज मिले हैं, जिनमें महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा सोलह हजार नए केस सामने आए हैं। कोरोना वापसी की आशंका को देखते हुए स्कूलों को बंद करने का फैसला एक बार से लिया जा सकता है। नाक के नीचे मास्क तो अस्पतालों के ओपीडी में नहीं मिलेगी एंट्री, चेतावनी जारी। जी हां, पीएमसीएच समेत सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में इलाज को पहुंचने वाले मरीज व उनके परिजनों को इसके नियमों का सख्ती से पालन करना होगा। सोशल डिस्टेंसिंग जैसे कोरोना से बचाव के नियम का पालन नहीं करने पर ओपीडी में एंट्री नहीं मिलेगी। इतना ही नहीं, मरीज, उनके परिजन या फिर अस्पताल के स्वास्थ्य कर्मी नियमों का पालन नहीं करते हैं तो उनमें उपद्रवी करार दिया जाएगा। ऐसे लोगों को सबसे आखिर में इलाज किया जा सकता है या फिर अस्पताल के सुरक्षा कर्मियों द्वारा फटकार भी लगाई जा सकती है। वहीं अगर सामान्य मरीज बिना मास्क के अस्पताल में पहुंचता है तो उसे नो ट्रीटमेंट लिस्ट में भी डाला जा सकता है।
मंत्री के भाई के बाद मंत्री पुत्र पर तेजस्वी यादव की सेना का हल्ला बोल, सदन में भारी हंगामा। जी हाँ, रामप्रीत पासवान के बेटे दीपक कल्याण उर्फ छोटू नल जल योजना की जांच करने गई टीम में शामिल हो गए थे, जिसे लेकर तेजस्वी यादव ने बिहार सरकार पर हमला बोला है। तेजस्वी ने ट्वीट करके लिखा कि बिहार के अब तक के सबसे कमजोर मुख्यमंत्री के नेतृत्व में सबसे कमजोर लुंज पुंज सरकार चल रही है। कभी एक मंत्री का भाई सरकारी योजना का उद्घाटन करने पहुंचता है तो कभी दूसरे मंत्री का बेटा वसूली के लिए योजनाओं की जांच करने पहुंच रहा है। नीतीश जी ने बिहार का मजाक बनाकर रख दिया है। आपको बता दें कि पूरा मामला पूर्णिया जिले का रुपौली का है, जहां नल जल योजना की जांच करने के लिए विभागीय टीम पहुंची थी, लेकिन इस टीम के साथ साथ मंत्री जी के बेटे दीपक कल्याण भी पहुंच गए। अगली बड़ी खबर, कोरोना काल में फीस प्राइवेट स्कूलों की मनमानी का मामला विधानसभा में उठा, सरकार बोले निजी स्कूलों पर हमारा कंट्रोल नहीं। जी हाँ, कोरोना का हाल में राज्य के प्राइवेट स्कूलों की मनमानी का मामला कल बिहार विधानसभा में उठा। विधानसभा के प्रश्न उत्तर काल में आरजेडी विधायक भाई वीरेंद्र ने इस मामले को उठाते हुए सरकार से जवाब मांगा कि जो निजी स्कूल कोरोना काल के टाइम का मनमानी फीस अभिभावकों से वसूल रहे हैं और उनका शोषण कर रहे हैं, उनके ऊपर क्या कोई एक्शन लिया जाएगा। आरजेडी विधायक के सवाल पर विधानसभा में सरकार की तरफ से जवाब देते हुए शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि यह मामला बेहद गंभीर है, लेकिन यह भी सच्चाई है कि हम प्राइवेट स्कूलों द्वारा वसूली गई फीस वापस दिलवा पाए, इसके लिए कोई कानून सरकार के पास नहीं है। अगली बड़ी खबर, विधानसभा में मंत्री ने तेजस्वी को दी चुनौती, कहा गांधी मैदान में आकर फरियालो। बिहार विधानसभा में कल मंत्री रामसूरत राय और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के बीच ग्वाला वर्सेज ग्वाला की लड़ाई हो गई। विधानसभा में शराब बरामदगी के आरोप झेल रहे मंत्री रामसूरत राय ने कल सफाई दी। उन्होंने नेता प्रतिपक्ष की तरफ से लगाए गए आरोपों पर सीधा जवाब देते हुए कहा कि उन्हें गरीब का बेटा होने के कारण परेशान किया जा रहा है। साल 2010 से ही आरजेडी के लोग उन्हें परेशान कर रहे हैं, उनके खिलाफ झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं। विधानसभा में मंत्री रामसूरत राय जब अपनी सफाई दे रहे थे, उस वक्त वह गुस्से से उखड़ गए। सीधे विधानसभा के अंदर तेजस्वी यादव के खानदान को चुनौती दे डाली। मंत्री रामसूरत राय ने कहा कि उनके खानदान के ऊपर उंगली उठाने वालों को बताना चाहते हैं कि पहले अपने खानदान को देख ले। तेजस्वी यादव के ऊपर मंत्री रामसूरत का ये सीधा निशाना विपक्ष को तिलमिला गया। उसके बाद सदन में काफी देर तक हो हल्ला होते रहा। विधानसभा में भारी बवाल के बीच मंत्री अपना बयान भी पूरा नहीं पढ़ पाए। इसके बाद तेजस्वी यादव को चुनौती देते हुए रामसूरत राय ने कहा कि अगर फरियाना है तो गांधी मैदान से जुड़ जाएंगे, मेरे भी यहाँ रिश्तेदारी है और आपकी भी, जो ताकतवर होगा वह भारी पड़ेगा।
बिहार में महंगी होगी लेकर गांव तक का सर्किल रेट बढ़ाने की तैयारी। जी हां, बिहार में जमीन खरीदने वाले लोगों को अब और बड़ा झटका लगेगा। सूबे में जमीन से पहले से ज्यादा महंगी हो गई है। राज्य सरकार शहर से लेकर ग्रामीण इलाकों तक के सर्किल रेट में इजाफे की तैयारी कर रही है। 30 से 50 फीसदी तक सर्किल रेट बढ़ाने की तैयारी है। नए नगर निकाय क्षेत्रों में 2 परसेंट रजिस्ट्री शुल्क बढ़ाने का भी फैसला लिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, होली में बाहर से आने वाले लोगों पर नजर। पंजाब, महाराष्ट्र और केरल समेत विशेष प्रभावित राज्यों से आने वालों को किया जा सकता है क्वारंटाइन। होली का त्योहार कोरोना का बड़ा खतरा लेकर आने वाला है, इसे लेकर स्वास्थ्य विभाग में अलर्ट है। त्योहार में देश के विभिन्न इलाकों से लोग घर आते हैं, ऐसे में संक्रमण के तेजी से बढ़ने की आशंका है। स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना से प्रभावित राज्यों व शहरों से आने वालों को क्वारंटाइन करवाने की तैयारी चल रही है। महाराष्ट्र, पंजाब व केरल से आने वालों के लिए बिहार में कोरोना नेगेटिव प्रमाण जरूरी होगा। दुनिया के सबसे ज्यादा प्रदूषित 30 शहरों में से 22 भारत में, टॉप पर दिल्ली, बिहार का एक शहर भी शामिल। दुनिया के सबसे प्रदूषित 30 शहरों में से 22 भारत में है। इतना ही नहीं, दिल्ली दुनिया के सबसे ज्यादा प्रदूषित राजधानी शहरों की सूची में शीर्ष पर है। स्विस संगठन आईक्यू एयर द्वारा तैयार और मंगलवार को जारी वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020 में यह बात कही गई है। रिपोर्ट में हालांकि यह भी बताया गया है कि 2019 के मुकाबले 2020 में दिल्ली की वायु गुणवत्ता में सुधार हुआ है, लेकिन सुधार के बावजूद दिल्ली दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में दसवें नंबर पर है। आपको बता दें कि दिल्ली के अलावा इक्कीस अन्य शहर है। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद, बुलंदशहर, जलालपुर, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, आगरा और मुजफ्फरनगर, राजस्थान में भिवाड़ी, हरियाणा में फरीदाबाद, जींद, हिसार, फतेहाबाद, बनवाड़ी, गुरुग्राम, यमुनानगर, रोहतक और धारूहेड़ा और बिहार में मुजफ्फरपुर। बिहार पंचायत चुनाव से पहले मुखिया समेत सभी पंचायत प्रतिनिधियों को मिलेगा चौवन महीने का बकाया मानदेय। जी हाँ, बिहार पंचायत चुनाव के ठीक पहले मुखिया, सरपंच, जिला पार्षद समेत पंचायती राज के सभी जनप्रतिनिधियों के लिए खुशखबरी है। इन सभी के लंबित मानदेय का भुगतान 31 मार्च तक कर दिया जाएगा। बिहार विधान परिषद में इस मुद्दे के उठने के बाद यह फैसला लिया गया है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार में पहले से आठवीं कक्षा तक के बच्चे बिना परीक्षा के अगले कक्षा में होंगे प्रमोट। जी हाँ, शिक्षा विभाग ने राज्य के सरकारी स्कूलों में चल रहे शैक्षणिक सत्र 2020-21 में पहले से आठवीं तक के एक करोड़ छियासठ लाख छात्र छात्राओं को बिना परीक्षा लिए ही अगली कक्षा में भेजने का आदेश जारी किया है। विभाग ने इसको लेकर एक शैक्षणिक सत्र के लिए आरटीआई की नियमावली को शिथिल करने पर स्वीकृति देते हुए मंगलवार को संकल्प भी जारी कर दिया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार व उड़ीसा का विभाजन किस वर्ष हुआ था, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।